Hello everyone, welcome to the exam time. तो भाइयों, ये हमारा Currency and Banking का LECTURE नंबर थर्ड, और इसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं INFLATION, DEFLATION और REFLATION से रिलेटेड कुछ कंसेप्ट्स। उतने तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन सिलेबस में मेंशन्ड है, तो इसे हम लोगों को कवर अप करना होगा। हार्डली यहाँ पे मैं तुम्हारे 15 से 20 मिनट लूंगा और इस, अ, लेक्चर के अंदर मैं तुम्हारे पूरे INFLATION, DEFLATION एंड REFLATION को कवर अप करवा दूंगा। इसके बाद तुम्हें कुछ देखने की जरूरत नहीं है वैसे। सो, बिना किसी देरी के अपने आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूंगा, ExamTym APP पे फाउंडेशन बैच लॉन्च कर दिया गया है for the CUET PG course, M.Com course, जिसे कि तुम जाके ज्वाइन कर सकते हो, जिसके अंदर तुम्हें लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस मिल जाएंगे। कंसेप्चुअल क्लासेस रिकॉर्डेड फॉर्मेट में होगी, जो एमसीक्यू क्लासेस होंगी वो लाइव होंगी। पीडीएफ नोट्स हैं तुम्हें हर चैप्टर के लिए, हर एक यूनिट के लिए। प्रीवियस ईयर पेपर है, टोटल 5 साल के पेपर्स तुम्हें मिल जाएंगे, 2024, 23, 2022 और बाकी तुम ले लो 2021 और 20, जब सीयूसीटी हुआ करता था उसके भी पेपर्स मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं। डीयू के भी पेपर्स मैं जल्दी अपलोड कर दूंगा यहाँ पे, जो कि पहले हुआ करते थे। टेस्ट सीरीज इसके अंदर इंटीग्रेटेड है, तुम्हें अलग से लेने की जरूरत नहीं है। यूनिट टेस्ट हर एक चैप्टर कंप्लीट होने के बाद होता है, जो कि जब चाहो तब तुम दे सकते हो। एक स्पेसिफाइड टाइम पे पहले होगा, जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स अपेयर करते हैं। अब मान लो तुम्हें दोबारा देना है तो तुम दोबारा कभी भी दे सकते हो। फिर फुल लेंथ टेस्ट है जो कि लास्ट मंथ में स्टार्ट होगी। डाउट सॉल्विंग होंगे यहाँ पे, और व्हाट्सएप ग्रुप प्रोवाइड किया गया है हर एक स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे। तो अगर तुम इसमें इस कोर्स में इंटरेस्टेड हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में ExamTym APP का मैं दे दे रहा हूँ। वैसे प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, जाके तुम वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। और सिंपली तुम्हें वहां पे ExamTym APP में तुम्हें स्टोर सेक्शन में कोर्स देखने को मिल जाएगा। ऑफर के लिए ये लिमिटेड प्राइस पे लॉन्च किया गया है, तुम जाके इसे ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ ExamTym APP पे तुम्हारे लिए ये डीपीपीज अवेलेबल है बहुत ही नॉमिनल प्राइस पे, ठीक है, जिसे कि तुम डेली प्रैक्टिस में ला सकते हो। हर एक चैप्टर से तुम्हें 2 डीपीपीज यहाँ पे दिए गए हैं, हर एक चैप्टर से। तो अराउंड 48 डीपीपीज या 46 डीपीपी, ऐसे मैंने हार्डली यहाँ 45 लिख दिया है, 46 या 48 डीपीपीज इसके अंदर तुम्हें देखने को मिलेंगी हर एक चैप्टर के, जिसमें तुम्हें basic question, assertion reason, statement based, chronology question, match list, ये 5 टाइप के क्वेश्चंस तुम्हें हर एक चैप्टर से देखने को मिल जाएंगे। तुम 50 क्वेश्चन समझ लो हर एक चैप्टर से प्रैक्टिस करोगे इसमें, कितने में? 99 रुपीस में। हर एक चैप्टर से 24 चैप्टर्स हैं तुम्हारे, 50 क्वेश्चन हर एक चैप्टर से प्रैक्टिस करोगे। तो बहुत ही बेहतरीन डीपीपी है, बहुत कम नॉमिनल प्राइस पर रखा गया, जाके फटाफट तुम ज्वाइन करो इसे। स्टार्ट करते हैं, उससे पहले बता दूं इन सारे ग्रुप्स के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं, इंपॉर्टेंट है, फ्री ग्रुप है सारे ही। ये तो दोनों चैनल्स हैं हमारे और ये फ्री ग्रुप बना रखा है, इसे ज्वाइन कर लेना।
सिलेबस की अगर हम लोग बात करें तो हमने अभी तक क्या क्या डिस्कस कर लिया, एक बार मैं तुम्हें सबसे पहले वो बता देता हूं। फंक्शंस वगैरह ये सारी चीजें हो गई हैं हमारी, principles of method of note issue हो गया है, monetary standard, gold standard, bimetallism, managed currency, ये सारी चीजें हो गई हैं। इस यूनिट में हमारा INFLATION, DEFLATION एंड REFLATION रह गया है। एक कंसेप्ट है मनी मार्केट, इसको हम लोग अलग से डिस्कस करेंगे कैपिटल मार्केट के साथ साथ, ठीक है। कैपिटल मार्केट यहाँ सिलेबस में मेंशन नहीं है लेकिन हमें पढ़ना है, तो फिलहाल के लिए इतना ही रखते हैं। आज हम लोग INFLATION, DEFLATION एंड REFLATION के कंसेप्ट्स को कवर अप करते चलेंगे। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं, आ जाते हैं हम अपने पीडीएफ नोट्स पे। चलो, आई होप तुम्हें वीडियो ऑडियो दोनों ही क्लियर होंगे यहाँ पे। एक मिनट, चलो स्टार्ट करते हैं। INFLATION, अगर बात की जाए INFLATION की, तो INFLATION से तुम मतलब क्या समझते हो? हमारे जनरल प्राइस लेवल की प्राइस लेवल में इंक्रीमेंट आना, प्राइस लेवल बूस्ट करना, प्राइस लेवल बढ़ जाना over the period of time. मतलब कहने का है sustained increase in the general price level of goods and service in economy over a period of time. अगर एक गुड्स की प्राइस मान लो बीस रुपए है और उस गुड्स की प्राइस में तुम्हें ड्रास्टिक चेंज देखने को मिलता है, प्राइस ड्रास्टिकली इंक्रीज करता है, तो हम कह सकते हैं सर INFLATION के सिचुएशन को हम फेस कर रहे हैं। तो it is a sustained increase in the general price level of goods and services in an economy over a period of time. ये प्रोसेस इंडिकेट करता है प्राइसेस के अपवर्ड ट्रेंड को, मतलब प्राइसेस नीचे जाने की बजाय प्राइसेस क्या हो रही है, ऊपर जा रही हैं। ये एक लेटिन वर्ड से डिराइव हुआ है जिसका मतलब होता है इन्फ्लेयर, और इन्फ्लेयर की मतलब की बात करें तो होता है मतलब क्या, ब्लो अप और इन्फ्लेट, ठीक है। तो ये चीज तुम्हें समझते हुए चलना है, लेटिन वर्ड याद रख लेना, हो सकता है तुमसे कभी पूछ लिया जाए कि INFLATION किस लेटिन वर्ड से डिराइव हुआ है या फिर इन्फ्लेयर वर्ड का एक्चुअल मतलब क्या होता है। तो INFLATION का आसान भाषा में समझ गए हम, यही मतलब है increase in the general price level of a product. अगर इकोनॉमिक इंपैक्ट की अगर हम बात करें कि INFLATION के क्या इंपैक्ट हो सकते हैं हमारी इकोनॉमी पे, तो सबसे पहला पॉइंट हमें क्या याद रखना है, आपके परचेजिंग पावर को घटा देगा। अब तुम सोच कर देखो, मान लो हम पहले दस रुपए का लेज खरीदते थे, ठीक है, हमारे पास बीस रुपए था और उसमें हम दस के दो लेज खरीदते थे, ठीक है, चिप्स के पैकेट्स। अब क्या हुआ, लेज के प्राइसेस बढ़ गए, तो अब हमारे क्या, अब हम क्या कर सकते हैं, अभी भी हमारे पास बीस रुपए हैं तो अब हम सिर्फ एक पैकेट खरीद पाएंगे। तो यहां पे क्या हुआ, तुम्हारी परचेजिंग कैपेसिटी घट गई। तुम पहले उतने पैसे में दो चीज खरीद पा रहे थे, अब उतने पैसे में बस तुम एक ही चीज खरीद पर, खरीद पा रहे हो। तो डिक्रीज्ड परचेजिंग पावर, ये INFLATION का इंपैक्ट है। दूसरा, वेल्थ रीडिस्ट्रीब्यूशन। INFLATION जो होता है ना, वो वेल्थ को रीडिस्ट्रीब्यूट करता है फ्रॉम सेवर्स टू बोरोवर। मतलब जो डेट की एग्जिस्टिंग वैल्यू होनी चाहिए उसको इरोड कर देता है। फॉर एग्जाम्पल, मान लो तुमने एक लाख का लोन लिया था, ठीक है, रुपीज वन लाख का तुमने लोन लिया, तुम्हें अब इसको पे करना है कब, डेढ़ साल बाद पे करना है तुम्हें, 1.5 इयर्स के बाद तुम्हें पे करना है। अच्छा दिख नहीं रहा है क्या, चलो इधर लिख दे रहा हूं, 1.5 इयर्स के बाद तुम्हें इसे पे करना है। Inflation की सिचुएशन आ गए, ठीक है, अब मैंने तुम्हें लोन दिया, तुम्हें डेढ़ साल बाद आए, तुमने मुझे एक लाख रुपए दे दिए, Inflation बढ़ चुका है। अब क्या Inflation की उतनी हमारे, मैंने जो तुम्हें एक लाख दिए थे अब उसकी उतनी वैल्यू रह गई? The answer is no. ठीक है, कॉस्ट ऑफ लिविंग को भी ये इफेक्ट करता है। An increase in inflation often, often leads to higher cost of living, affecting budgets and saving, especially for those of the fixed incomes. अब मिडिल क्लास लोगों की अगर हम लोग बात करें, हम जिनके पास फिक्स्ड इनकम होता है, अब जाहिर सी बात है उनको भी Inflation इफेक्ट करेगा, उनके स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को इफेक्ट करेगा, जो भी उनके रहन सहन में लागत लगती है उसको इफेक्ट करेगा। और इन्वेस्टमेंट में जो भी हम लोग करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, और हमारी जो सेविंग की पैटर्न होती है, बिहेवियर होती है, उसको भी Inflation क्या करता है, इफेक्ट करता है। कैसे इफेक्ट करेगा सर? जैसा कि यहाँ तुम स्टेटमेंट पढ़ पा रहे होगे कि अगर Inflation जो ज्यादा रहती है तो हम इन्वेस्ट यहाँ पे कम कर पाएंगे। हम जो एसेट पे अगर इन्वेस्ट कर रहे हैं, हो सकता है हमको उससे आउटकम काफी कम मिले, आउटपुट काफी कम निकल कर आए। तो Inflation जो है हमारे इन्वेस्टमेंट और सेविंग बिहेवियर को चेंज कर देता है। मेजरमेंट की बात करें तो मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे भारत में Inflation को सीपीआई से मेजर किया जाता है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स से और प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स से। सीपीआई की बात करें तो मोस्ट कॉमनली Inflation जो है इसी से मेजर किया जाता है, जो कि प्राइसेस को क्या करते हैं, ट्रैक करते हैं, प्राइस चेंजेस जो होते हैं किसी भी बास्केट के, कंज्यूमर गुड्स के प्राइसेस को ट्रैक करता है। प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स की बात करें तो Inflation को हम लोग पीपीआई के थ्रू भी मेजर करते हैं, जो कि प्रोड्यूसर के पर्सपेक्टिव से जो भी प्राइसेस होते हैं उसको ट्रैक कर रहा होता है। तो ये दो मेथड्स याद रख लेना। हिस्टोरिकल कंसेप्ट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, चाहो तो तुम पढ़ लेना, मैंने बस ऐसे ही डाल दिया था इसमें। फीचर्स की बात करें तो सबसे पहला था परसिस्टेंस इंक्रीज, मतलब कहने का है Inflation जो है ये ओकेजनली, ओकेजनली प्राइस हाइक नहीं होता है, धीरे धीरे स्टेबली बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, प्राइसेस जो है वो बढ़ते जाते हैं। लॉन्ग टर्म ट्रेंड देखने को मिलता है यहाँ पे किसका, प्राइस राइज का, across a wide range of goods and services. जरूरी नहीं है सिर्फ एक गुड्स के प्राइसेस बढ़ेंगे, यहाँ पे मल्टीपल गुड्स के prices over the period of time बढ़ते जा रहे होंगे, तो ये परसिस्टेंस इंक्रीज है। दूसरा मॉनेटरी फेनोमेना है, मॉनेटरी के टर्म्स में, मनी के टर्म्स में तुम्हें ये चीज देखने को मिलेंगे, ऐसा नहीं है किसी और चीज में तुम्हें देखने को मिलेंगे, ठीक है। नॉन साइक्लिक नेचर में हो, नॉन साइक्लिक नेचर इसका होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखने के लिए हो जाता है, मतलब साइक्लिक नेचर नहीं है, भले ये साइक्लिक फैक्टर से इन्फ्लुएंस होते हैं लेकिन ये साइक्लिक नेचर नहीं है।
साइक्लिक में क्या आता है? Expansion, peak, recession, depression, trough, ये सारी चीजें नहीं होती। इसमें परसिस्टेंस क्या होता है? इंक्रीज होता है। साइक्लिक नेचर क्या होगा सर? साइक्लिक ऐसे ऐसे घूमता जाएगा सर, अप डाउन अप डाउन ऐसे ऐसे होता है, तो ये चीज नहीं होता है, तो इसलिए नॉन साइक्लिक नेचर बोला गया है। और सस्टेन्ड INFLATION को क्या करता है? इन्फेक्ट, अफेक्ट करता है। जैसे कि यहाँ पे बताया भी गया है, कंटिन्यूअस INFLATION जो है इससे आपको अनसर्टेनिटी देखने को मिलेगी, किसके बीच में? कंज्यूमर्स के बीच में और इन्वेस्टर्स के बीच में। तो INFLATION जो होता है वो काफी ज्यादा प्रेडिक्टेबल नहीं होता, मतलब अनप्रेडिक्टेबल होता है। तो ये चीज याद रख लेना। INFLATION के कुछ टाइप्स याद रखो। पहला आता है demand pull inflation. Demand pull inflation की बात करें तो ये कब अकर होगा? जब आपका एग्रीगेट डिमांड जो है वो ज्यादा हो जाएगा, एक्सीड कर देगा किसको सर? एग्रीगेट सप्लाई को एक्सीड कर देगा। मतलब aggregate demand is greater than aggregate supply. अच्छे से थोड़ा सा लिखते हैं यहाँ पे, AD is greater than AS. तो ये डिमांड पुल सिचुएशन को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। इस इंबैलेंस से जो हमारे कंज्यूमर की स्पेंडिंग्स है वो बढ़ जाती हैं, गवर्नमेंट स्पेंडिंग बढ़ जाती है, ठीक है, लेकिन जो डिमांड है वो मीट नहीं कर पाते हम लोग यहाँ पे। कॉस्ट पुश INFLATION की बात करें तो यहाँ पे आपको की इनपुट्स के जैसे कि labour, raw material, capital, entrepreneur, मतलब फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की प्राइसेस बढ़ने लग जाती हैं, उसके प्राइसेस में तुम्हें इंक्रीज देखने को मिल जाएँगे। तो कहीं ना कहीं ये अल्टीमेट प्रोडक्ट को इफेक्ट करेंगे और उनके प्राइसेस को बढ़ा दिया जाएगा। जैसे एक एग्जांपल लो, ऑयल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, अब ऑयल की प्राइसेस अगर बढ़ेंगी तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट महँगी हो जाएँगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर तुम अभी आज से दो साल पहले लेके देख लो तो तुम अगर अपने एरिया से तुम अपने रेलवे स्टेशन जा रहे होगे तो बीस रुपए किराया लग रहा होगा और अभी वो किराया बीस रुपए ना हो कि तीस रुपए तुम्हें देखने को मिल जाएगा। क्यों? पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ी हैं, जेन्युइन बात है, एक्सेप्ट करना होगा इस चीज को। तो इससे क्या, इसको हम लोग कॉस्ट पुश INFLATION नाम देंगे, क्योंकि यहाँ पे इनपुट्स के प्राइसेस बढ़ने के कारण मेन प्रोडक्ट के प्राइसेस बढ़ जा रही हैं। पेट्रोल की प्राइसेस बढ़े, ऑटो फेयर बढ़ गया, बस फेयर बढ़ गया, तो cost plus cost cost push inflation इसको हम लोग नाम देते हैं। थर्ड अगर बात करें प्राइसिंग पावर INFLATION या फिर इसको हम लोग एडमिनिस्ट्रेटेड प्राइस INFLATION भी बोलते हैं। यहाँ पे कुछ फर्म्स जो होती हैं वो डोमिनेटिंग पोजीशंस पे बैठी हुई होती हैं मार्केट में, मतलब ओवरऑल वो प्राइसेस को कंट्रोल कर रही होती हैं। तो वैसे फर्म्स जब प्राइसेस को बढ़ाने लग जाए, वैसे फर्म जब प्राइसेस को इंक्रीज करने लग जाए, क्यों इंक्रीज करेंगे सर? अपने पॉकेट भरने के लिए, प्रॉफिट मार्जिन कमाने के लिए। तो बाकी के जो इंडस्ट्रीज होंगे उसको देख के वो भी अपने प्राइसेस बढ़ाएँगे, बाकी के जो कंपिटिटिव फर्म्स है वो भी प्राइसेस को इंक्रीज करेंगी। तो इसको हम लोग नाम देते हैं pricing power inflation. Major pharmaceutical और टेक्नोलॉजिकल फर्म्स जो है वो प्राइसेस इसलिए बढ़ाते हैं क्योंकि उनको उतना प्रॉफिट नहीं मिल पाता है।
ठीक है, सेक्टरल INFLATION की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे तुम्हें स्पेसिफिक सेक्टर में तुमको INFLATION देखने को मिल जाएगा, मतलब ओवरऑल मार्केट तुम्हें देखने को नहीं मिलेगा, ओवरऑल एक स्पेसिफिक, ओवरऑल सेक्टर में नहीं, एक स्पेसिफिक सेक्टर में तुम्हें देखने को मिलेगा। जैसे sharp increase in health care cost due to expensive medical technologies और pharmaceuticals that far outpace the general inflation rate. तो यहाँ पे एक हेल्थ केयर सेक्टर में तुम्हें INFLATION देखने को मिल रहा है। क्यों देखने को मिल रहा है? क्योंकि मेडिकल टेक्नोलॉजीज काफी एक्सपेंसिव है, जो हमारे ट्रीटमेंट्स होती हैं वो काफी एक्सपेंसिव हो गई हैं due to expensive machines, expensive kits. तो यहाँ पे एक सेक्टर में हमें INFLATION देखने को मिल रहा है। और फिस्कल INFLATION की बात की जाए तो फिस्कल INFLATION वैसा सिचुएशन है जब सरकार की जो, अ, रेवेन्यू है ना वो कम पड़ जाए, मतलब कहने का है एक्सपेंडिचर जो है वो आपके रेवेन्यू को क्या कर दे, एक्सीड कर दे। तो ये सिचुएशन देखने को कब मिल सकता है? सरकारी केस में देखने को मिलता है। सरकार के खर्चे अक्सर ज्यादा होते हैं इन कंपैरिजन ऑफ रेवेन्यू, ठीक है, ये याद रख लेना। मैग्नीट्यूड के बेसिस पे क्रीपिंग आता है, वॉकिंग आता है, रनिंग आता है और हाइपर INFLATION आता है। क्रीपिंग की बात करें जो स्लोली स्लोली स्टीडी रेट पे बढ़े, ठीक है, generally 3% per year. Moderate walking की बात करें तो मॉडरेट INFLATION के कैटेगरी में आ जाता है जहां पे एनुअल रेट 3 से 6% का हो। रनिंग की बात करें तो दौड़ना स्टार्ट हो जाए जहां पे 2 डिजिट्स में आने आ जाए आपके INFLATION, समझ जाओ आप रनिंग INFLATION के सिचुएशन में आ गए। ये एडवर्सली पुअर और मिडिल क्लास को इफेक्ट करता है। और लास्ट आता है हमारा हाइपर INFLATION, जिसको हम लोग गैलपिंग INFLATION भी बोलते हैं। इसमें तुमको बहुत ही ज्यादा हायर रेट ऑफ INFLATION देखने को मिलते हैं, फॉर एग्जांपल 20% से ज्यादा। ये जनरली वॉर्स के टाइम पे, इकोनॉमिक क्राइसिस के टाइम पे ये चीज हमें देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पे तुम्हें याद रखना जरूरी हो जाता है। क्लियर है? ज्यादा कुछ तो है नहीं इसमें। चलो आगे बढ़े। आगे हमारा टॉपिक आता है कंट्रोल कैसे किया जा सकता है सर INFLATION को। तो दो टूल्स होते हैं इसके, मॉनेटरी टूल्स होते हैं और फिस्कल टूल्स होते हैं। मॉनेटरी टूल्स की अगर बात की जाए तो यहाँ पे आरबीआई अपना मेजर रोल प्ले करती है, जैसे इंटरेस्ट रेट को बढ़ा देगी। अब इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएंगे तो जाहिर सी बात है कमर्शियल बैंक के लोन महंगे हो जाएंगे, वो आम जनता को महंगे रेट पे लोन प्रोवाइड करेगी और हमारी जनता लोन लेने से कतराएगी, वो लोन नहीं लेगी, और अगर लोन नहीं लेगी तो इकोनॉमी में पैसे नहीं आएंगे। रिजर्व रिक्वायरमेंट्स को बढ़ा दिया जाएगा। आरबीआई क्या करेगी, सीआरआर कैश रिजर्व रेशियो बढ़ा देगी, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियोज बढ़ा देगी, जिससे क्या होगा कि रिजर्व जो हमारे कमर्शियल बैंक्स होंगे उसको ज्यादा पोर्शन में अपने रिजर्व्स को मेंटेन करना होगा। अगर वो ज्यादा पोर्शन में रिजर्व्स मेंटेन करेगी तो इकोनॉमी में पैसे नहीं जाएंगे, अगर इकोनॉमी में पैसे नहीं जाएंगे तो INFLATION कंट्रोल हो जाएगा।
लास्ट तुम देखोगे सरकारी सिक्योरिटीज आरबीआई बेच सकती है। अगर आरबीआई अपने गवर्नमेंट सिक्योरिटीज बेचना स्टार्ट कर रही है, इसका मतलब बेचेगी तो आपसे पैसे पैसे लेगी तभी ना बेचेगी, फ्री में तो बेचेगी नहीं। अगर वो आपसे पैसे ले रही है तो आपसे मेरा मतलब है कि पूरे इकोनॉमी से वो पैसे खींच रही है, अपने सिक्योरिटीज मार्केट में फैला दे रही है और पैसे क्या कर रही है, खींच रही है पूरे इकोनॉमी से। तो ये तीन तरीके हैं जहां पे आरबीआई मेजर रोल प्ले करती है, इंटरेस्ट रेट बढ़ा के, रिजर्व रिक्वायरमेंट बढ़ा के, और तीसरा है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज बेच के। लेकिन बात आती है अगर फिस्कल स्ट्रैटेजी की, तो यहाँ पे सरकारी तौर पे अगर इसे हम समझने की कोशिश करें तो पब्लिक के स्पेंडिंग को हमें कम करना होगा, टैक्स बढ़ा देंगे हम और बजट सरप्लस पे ध्यान देंगे। तो इन तीन माध्यम से आप क्या कर सकते हो, अपने INFLATION जैसा सिचुएशन को कंट्रोल कर सकते हो। तो इंपॉर्टेंट है, एक बार इसको रीड कर लेना। Deflation की अगर बात की जाए तो ये हो सकता है sustained decrease in the price level. Decrease कैसे होगा? Sustained decrease in the price level of goods and services across an economy. Inflation की अगर बात की जाए तो वहां पे प्राइस बढ़ते थे, Deflation में प्राइस घटते हैं। INFLATION में क्या होता था सर, परचेजिंग पावर को इरोड कर दिया जाता था और कॉस्ट ऑफ लिविंग क्राइसिस देखने को मिलती थी। लेकिन Deflation में सर पैसे की वैल्यू बढ़ जाती है, कंज्यूमर ज्यादा खर्च करेंगे। लेकिन ये भी इकोनॉमिक प्रॉब्लम का सिचुएशन है, ऐसा नहीं कि अच्छी बात है, ये इकोनॉमिक प्रॉब्लम ला सकता है। तो क्या कॉजेज हो सकते हैं? डिमांड घटेंगे सर, सप्लाई बढ़ सकता है, हाई इंटरेस्ट रेट यहां पे देखने को मिलेगा और CURRENCY अप्रिशिएट करेगी। Often occurs during the economic recession, जहां पे कंज्यूमर्स और बिजनेस जो है अपने खर्चे को कट करना स्टार्ट कर देते हैं ड्यू टू डिक्रीज कॉन्फिडेंस और सेविंग्स को वो बढ़ावा देना स्टार्ट कर देते हैं। तो इस सिचुएशन में Deflation के सिचुएशन भी अराइज हो सकती है। सप्लाई को बढ़ावा देना, समटाइम्स टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स और improvement in production efficiency can lead to an over supply. अगर गुड्स ओवर सप्लाई हो गए इकोनॉमी में तो जाहिर सी बात है प्राइसेस जो है वो ड्रॉप होंगे, तो ये Deflation ही होगा ना। इंटरेस्ट रेट्स अगर हाई कर दोगे तो क्या होगा सर, क्या होगा, इकोनॉमी में पैसे नहीं होंगे, कम हो जाएंगे, तो Deflation के सिचुएशन भी आने लग जाएंगे। INFLATION तो खत्म हो जाएगा लेकिन Deflation के सिचुएशन आ जाएंगे। तो गवर्नमेंट को, सेंट्रल बैंक को एक सोच समझ के इंटरेस्ट रेट बढ़ाना नहीं हो, बढ़ाना होता है, ऐसा नहीं होता है वो अंधाधुंध फायरिंग करना स्टार्ट कर देंगे, बढ़ाते चले जाएंगे इंटरेस्ट रेट, ऐसा नहीं होता है। CURRENCY जो है वो अप्रिसिएट करने लग जाती है, कुछ हद तक तो अच्छा होता है लेकिन बाद में जाके ये किसी इकोनॉमी के लिए बुरा भी साबित हो सकता है। इकोनॉमिक इंफ्लेशन की बात करें तो रियल वैल्यू बढ़ता है, इकोनॉमिक एक्टिविटी कम हो जाती है, डेट जो है ज्यादा एक बर्डन की तरह काम करने लग जाता है और डिफ्लेशनरी स्पाइरल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। अब तुम्हें कमेंट में बताना है कि सर डिफ्लेशनरी स्पाइरल क्या होता है, तुमने जरूर पढ़ रखा होगा क्लास ट्वेल्थ में या फिर यूजी में।
चलो लास्ट टॉपिक इसमें हम लोग बात कर लेते हैं अपने Reflation के बारे में। Reflation एक इकोनॉमिक पॉलिसी है, कह सकते हो ये मेजर है, किसके द्वारा? सरकार के द्वारा लिया जाता है, सेंट्रल बैंक के द्वारा लिया जाता है, to stimulate the economy by increasing the money supply और रिड्यूसिंग द टैक्स। इसका एम क्या होता है कि इकोनॉमी को अपने वापस से अपने पोजीशन पे लेकर आओ। कह सकते हैं सर Reflation का, Reflation का मेन मकसद ही होता है INFLATION को रिस्टोर करना to a healthy level. Healthy level से मेरा मतलब है वैसे लेवल पे जहां पे इकोनॉमी स्टेबल चले, इकोनॉमी की ग्रोथ अच्छी हो, टिपिकली दो से तीन परसेंट का INFLATION हम कह सकते हैं उस सिचुएशन में, इकोनॉमी को अच्छा माना जाता है उस टाइम पे। तो Reflation एक ऐसा सिचुएशन है जहां पे इकोनॉमी को स्टेबल करने की बात की जाती है, जहां पे INFLATION को रिस्टोर करने की बात की जाती है, लेकिन एक हेल्दी लेवल तक, एक रीजनेबल लेवल तक। लेकिन अगर उससे ज्यादा रिस्टोर करोगे तो सर भाई साहब आप फिर से INFLATION पे आ गए। तो ये चीज आपको ध्यान में रखते हुए चलना है। इससे ज्यादा इस चैप्टर में हमें कोई भी कंसेप्ट नहीं देखने हैं। एक चीज और देखते हुए चलते हैं, इफेक्ट क्या हो सकता है, तो इकोनॉमिक ग्रोथ देखने को मिलेगा आपको, प्राइसेस फिर से बढ़ेंगे सर, इन्वेस्टमेंट भी बढ़ेंगे और रिस्क के चांसेस तो होंगे, क्योंकि हो सकता है कि आप ज्यादा Reflation कर दो और उसकी वजह से INFLATION आ जाए, तो ये रिस्क तो है ना। तो ये चीज यहाँ पे हमें ये सारे पॉइंट्स कंसिडर करते हुए चलने हैं। तो आज के सेशन में हमने क्या क्या डिस्कस करा, देखो कहोगे कि भाई भैया बड़ा छोटा सेशन लिया, बीस मिनट का क्लास अप्रॉक्स उन्नीस बीस मिनट का लिया होगा मैंने, मुझे जहां तक याद है। तो इस पे क्या क्या मैंने डिस्कस किया तुमसे, INFLATION के बारे में देखा, INFLATION के टाइप्स देखे, फिर उसके बाद इफेक्ट्स देखा, मैग्नीट्यूड के बेसिस पे हमने INFLATION को कंसिडर किया, फिर हमने Deflation की चर्चा की, Deflation के क्या क्या कारण हो सकते हैं वो हमने देखा, उसके बाद हम लोग आगे Reflation पे, Reflation के इफेक्ट्स को देखे। तो मेरा मेन पॉइंट ये बताने का है कि इस चैप्टर में इससे ज्यादा कुछ है नहीं, ज्यादा टाइम देके मतलब है नहीं, मतलब इस पर्टिकुलर टॉपिक पे, चैप्टर तो हमारा यूनिट वन है प्रॉपर, सॉरी यूनिट तो हमारा Currency and Banking है, उसमें हमारा जो चैप्टर है पहला, उसमें हमने दो लेक्चर ले लिए पूरे करेंसीज पे, और तीसरा हमने INFLATION Reflation पे ले लिया, तो तीन क्लासेस हमने ली एक चैप्टर के लिए, तो इनफ है। इससे ज्यादा टाइम दोगे तो तुम्हें ही दिक्कत होने लग जाएगी, है ना। तो नेक्स्ट क्लास में मैं क्या डिस्कस करने वाला हूं वो एक बार तुम्हें बता देता हूं, एक मिनट मुझे समय देना थोड़ा। नेक्स्ट क्लास में हम लोग स्टार्ट करेंगे मीनिंग एंड सिग्निफिकेंस ऑफ, मतलब ओवरऑल कह सकते हो BANKING पे हम लोग आ जाएंगे, ठीक है। क्रेडिट कंट्रोल बाय आरबीआई, सब आरबीआई वाले में ही समझेंगे, क्रेडिट क्रिएशन कैसी होती है ये सब हम लोग कमर्शियल बैंक में समझेंगे। तो ओवरऑल हम लोग कल से क्या स्टार्ट करने वाले हैं, BANKING, ठीक है। Currency and Banking में BANKING स्टार्ट करेंगे। Currency हमारा बस इतना तक ही आता है कह सकते हो, इसके बाद हम लोग BANKING ही देखेंगे। तो एंड करेंगे अपने आज की क्लास को। जो भी बच्चे कोर्स में इंटरेस्टेड है जाइए ज्वाइन करिए, ExamTym APP अवेलेबल है आपके लिए ही है, ठीक है। बेहतरीन ऐप है, बहुत सारे मुफ्त के फीचर्स भी, फ्री भी फीचर्स हैं, अच्छे अच्छे चीजें हैं उसमें, तो आप जाके उसमें एनरोल कर सकते हैं। सो एंड करते हैं अपने आज की क्लास को, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.